हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका RemediesAndRecipesForYou में। दोस्तों, आज हम बना रहे हैं शाही पुलाव और बासमती राइस की Veg. Pulao, जो बहुत टेस्टी और लजीज लगता है दोस्तों, खाने में बहुत ही ज़्यादा यमी, और इसे बनाना बहुत ही आसान भी है। तो चलिए दोस्तों बनाते हैं शाही पुलाव। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमने यहाँ पे बर्तन ले लिया है और गैस पर चढ़ा दिया है और इसमें हम डाल रहे हैं ऑयल। ऑयल डालने के बाद हम यहाँ पे ले रहे हैं पाँच से छः तेज़पत्ता, खड़ी मसाले और काले मिर्च के दाने और कुछ लौंग इलायची भी हम इसमें डाल रहे हैं और इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के बाद हम इसमें कटे हुए प्याज डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पका लेंगे, फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों, प्याज को फ्राई करने के बाद थोड़ा सा हम इसमें डाल रहे हैं काजू और किशमिश और अब हम इन सभी को एक साथ अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। और अब ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें धुले हुए बासमती राइस डाल देते हैं। बासमती राइस को हमें दो बार अच्छे से वॉश कर लेना है और धोने के बाद हमें इसे डालना है और इसे साथ में मिक्स करते हुए अच्छे से पका लेना है। तो चावल को भी हम थोड़ी देर फ्राई कर लेते हैं। राइस भी थोड़े से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें बीन्स, गाजर और मटर, जो कि हमने फ्राई करके निकाल लिया था पहले से ही, उन सब्जियों को भी हमने इसमें डाल दिया है और डालने के बाद इसे हम अच्छे से पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। तो सभी को मिक्स करते हुए हमें इसे अच्छे से पकाना है। दोस्तों, इस पुलाव को बड़े के साथ साथ बच्चे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि ये पुलाव बहुत ज़्यादा यमी और टेस्टी लगता है खाने में। तो राइस भी हमारी थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है। तो इसमें हम डाल देते हैं पानी और पानी डालने के बाद इसे हमें चम्मच चलाकर थोड़ी देर पका लेना है। इस तरह से इसमें पानी डालना है और ज़्यादा नहीं डालना है पानी और ना ही कम। परफेक्ट जितना चावल इसमें अपने आप पक करके तैयार हो जाए उतना ही पानी आप इसमें डालेंगे। क्वांटिटी के हिसाब से चावल आप जितना ले रहे हैं उतने हिसाब से आप पानी इसमें डालिएगा तो चावल अच्छे से परफेक्ट बनेगा।
तो इसे हम ढक देते हैं और ढक के इसे पकने के लिए थोड़ी देर छोड़ देते हैं। तो देखिए दोस्तों, शाही पुलाव बन कर के तैयार हो गया है और ये दिखने में तो वाव गुड लुकिंग लग ही रहा है। यकीनन ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है दोस्तों। तो एक बार ज़रूर बनाइए इस तरीके से शाही पुलाव और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये पुलाव कैसी लगी। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो और ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।